अस्सलाम वालेकुम chapter number ten support in plants. Young stem have a special type of anatomical arrangement which also help in supporting plants. Actually जो यंग स्टेम्स होते हैं जिनके अंदर अभी सेकेंडरी ग्रोथ नहीं हुई होती है उनके अंदर भी कुछ सेल्स की ख़ास तरह की अरेंजमेंट होती है जिसे हम एक्चुअली जो कि एक्चुअली प्लांट को सपोर्ट करने में हेल्प कर रहे होते हैं। The outermost layer of thin walled cells called epidermis. अगर हम किसी यंग प्लांट के स्टेम को देखें तो उसकी जो सबसे बैरूनी लेयर होती है वो एक्चुअली एपिडर्मिस कहलाती है। Region beneath epidermis is generally called cortex और ये जो एपिडर्मिस के नीचे का रीजन होता है ये एक्चुअली कॉर्टेक्स कहलाता है। And the central portion is called stele और ये जो बीच का हिस्सा है ये स्टील कहलाता है which is mainly consist of vascular tissues जो कि एक्चुअली बुनियादी तौर पर वस्कुलर टिश्यूज़ पर मुश्तमिल होता है एंड सॉफ्ट टिश्यूज़ और कुछ सॉफ्ट टिश्यूज़ होते हैं, यानी वस्कुलर टिश्यूज़ के अंदर तो ये जाइलम और फ्लोएम शामिल है और सॉफ्ट टिश्यूज़ के अंदर सेंटर के अंदर एक्चुअली पिथ भी प्रेजेंट होती है। This type of stem depend for its mechanical support in the following tissues. अब ये जो यंग स्टेम है क्योंकि इसमें अभी वुड फॉर्मेशन नहीं हुई है, हार्ड सेल्स या टिश्यूज़ नहीं मौजूद हैं, तो ये इसकी जो मैकेनिकल सपोर्ट है वो कौन से टिश्यूज़ संभाल रहे होते हैं, उनमें तीन तरह के टिश्यूज़ हैं। नंबर वन पर है thin wall parenchyma having turgidity. अब पेरेन्काइमा की वॉल्स तो बहुत थिन होती हैं, इलास्टिक होती हैं, लेकिन ये नन्हे मुन्ने पौधे को एक्चुअली टर्जिडिटी के ज़रिए सहारा प्रोवाइड करते हैं, यानी इनके फूले हुए सेल्स जो हैं वो टर्जिड सेल्स एक्चुअली पौधे को खड़ा रखने में मदद करते हैं। नंबर टू पर है thick wall living tissues like collenchyma and dead tissues like sclerenchyma. अब इसमें दो और टाइप के टिश्यूज़ हैं जिनकी सेल वॉल एक्चुअली कॉलेनकाइमा की सेल वॉल पैरेन्काइमा के मुकाबले में थिक होती है, लिहाजा कुछ सपोर्ट ये प्रोवाइड करते हैं। और इसके बाद एक्चुअली जो स्क्लेरेन्काइमा है उनकी सेल वॉल इंतहाई थिक होती है, लिहाजा वो काफ़ी अच्छी सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। हार्ड सेल्स होते हैं और ये डेड सेल्स होते हैं, इनका काम ही एक्चुअली मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना है। नंबर थ्री पर जो है वो stele, the cylindrical core of vascular bundle. Stele जो प्लांट के सेंटर में मौजूद है, एक्चुअली इसमें जाइलम और फ्लोएम शामिल है जो कि वेसल्स और ट्रेकिड्स पर मुश्तमिल हैं। इनकी लिग्निफाइड वॉल्स की वजह से इंतहाई अच्छी सपोर्ट प्रोवाइड होती है प्लांट को। तो एक्चुअली ये तीनों तरह के सेल्स या टिश्यूज़ मिलकर प्लांट को सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे होते हैं।